हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से Route Mobile की। Route Mobile जो कि ऊपर से काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है और एक मल्टी बैगर स्टॉक रहा है। अगर आप इसकी पहले की कैंडल देखें छः सौ पच्चीस रुपये के आसपास की है और उसके बाद की देखिए तेईस सौ नवासी रुपये टू थ्री एट नाइन के आसपास स्टॉक पहुंचा इस टाइप से। और इसके अंदर देखिए जब तक स्टॉक इस लाइन के ऊपर था तब तक तो काफ़ी अच्छा था। यहाँ पर इसने ब्रेक डाउन दिया तो स्टॉक का ट्रेंड ही चेंज हो गया। आप देखिए यहाँ पर जो स्टॉक ने हाई लगाए और उसके बाद जो ट्रेंड चेंज हुआ है तो आप देखेंगे एक डाउन ट्रेंड के अंदर स्टॉक चला गया और स्टॉक जो है ऊपर से काफ़ी ज़्यादा नीचे आता हुआ नजर आ रहा है। आप देखेंगे टू थ्री एट नाइन के आसपास के हाई थे और वहाँ से स्टॉक ग्यारह सौ सोलह के आसपास ट्रेड कर रहा है, यानी फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा स्टॉक जो है करेक्ट हो चुका है। अगर वीकली बेस पे देखें ट्वेंटी नाइन की आर एस आई है, यानी काफ़ी वीक है आर एस आई। जो इसके मेन जितने भी सपोर्ट लेवल थे वो सब ब्रेक कर दिए हैं। यहाँ पर रेजिस्टेंस लाइन थी और उसके बाद की लाइन देखिए यहाँ पर इसने एक सपोर्ट लेना चाहा, उसको इसने ब्रेक किया। नेक्स्ट लाइन जो सपोर्ट की थी उसको भी ब्रेक किया, उसके बाद यहाँ पर भी इसने ब्रेक कर दिया है। और आप देखेंगे जो नीचे की जो लाइन है यहाँ पर अब स्टॉक जो है काम करता हुआ नजर आ रहा है और एक सपोर्ट जो है उसने सपोर्ट लाइन को ब्रेक यहाँ पर कर दिया है, उसके नीचे ही स्टॉक जो है बना हुआ है। आज का लो देखिए एक हज़ार पैंसठ के आसपास का लो है और हमने बताया था कि ये जो लो है इस ग्रीन कैंडल का जो कि काफ़ी अहम थी, ग्यारह सौ पैंसठ रुपये के आसपास का इसका लो था, उसको इसने ब्रेक कर दिया है। तो यानी यहाँ पर अब जो है वीकनेस बढ़ती हुई नजर आ रही है। आप देखिए इन जो बड़ी कैंडल्स होती हैं और इस टाइप की ग्रीन कैंडल्स होती हैं उनकी काफ़ी इंपॉर्टेंस होती है चार्ट्स के अंदर। तो यहाँ पर जो इसका लो था ग्यारह सौ पैंसठ रुपये का था और उसके स्टॉक जो है अब नीचे काम करता हुआ नज़र आ रहा है, यानी इसके अंदर वीकनेस और ज़्यादा बढ़ सकती है। स्टॉक जो है एक हज़ार दस के लेवल अब दिखाता हुआ नज़र आ सकता है, वन जीरो वन जीरो के लेवल तक स्टॉक जो है जाता हुआ नजर आ सकता है। यानी ये जो कैंडल आप देख रहे हैं नीचे की, यहाँ तक स्टॉक जो है फिसलता हुआ नजर आ सकता है। बीच में जो इसका जो सपोर्ट लेवल है वो जो है वन जीरो एट जीरो के आसपास का है, बट वो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है जितना स्ट्रॉन्ग ग्यारह सौ पैंसठ का था। तो वन जीरो एट जीरो के आसपास नज़र रखिए, अगर उसको भी ब्रेक करता है तो वन जीरो वन जीरो के लेवल दिखा सकता है। उनतीस के आसपास की आर एस आई है, यानी ट्वेंटी नाइन के आसपास की काफ़ी वीक स्ट्रक्चर है। अगर हम इसे डेली चार्ट के ऊपर देखें तो पूरा चार्ट स्ट्रक्चर आपको इस टाइप से दिखाई देगा और आप क्लियरली देख सकते हैं कि इसके अंदर एक डाउन ट्रेंड अब चल चुका है। फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा की करेक्शंस इसके अंदर हो चुकी है। रेजिस्टेंस बार बार इस लाइन के ऊपर फेस कर रहा था। तो बीच की लाइंस देखिए जो हमने ड्रॉ की हैं, एक सपोर्ट लेवल ब्रेक किया, सेकंड सपोर्ट लेवल इसने ब्रेक किया और उसके बाद थर्ड सपोर्ट लेवल के भी नीचे स्टॉक इस टाइम पे काम कर रहा है। और आप देखेंगे ये सेकंड डे है जो इस सपोर्ट लाइन के नीचे काम करता हुआ स्टॉक जो है काम नज़र आ रहा है। यहाँ पर देखिए सत्ताईस की आर एस आई है, यहाँ पर भी चार्ट स्ट्रक्चर काफ़ी ज़्यादा वीक नज़र आता है और ऊपर से क्लियरली ये जो लाइन बनी है एक बड़ी ग्रीन कैंडल बनी है, ये काफ़ी अहम है और स्टॉक जो है इसके ब्रेक करके भी इसके नीचे काम कर रहा है, यानी इसके अंदर वीकनेस और भी ज़्यादा बन सकती है। तो बिल्कुल एक हज़ार अस्सी के आसपास और एक हज़ार दस के आसपास नज़र रख के चलिए। अगर एक हज़ार दस को भी ब्रेक करता है तो उसके बाद हम रिव्यू करेंगे, बट चार्ट के अंदर काफ़ी ज़्यादा वीकनेस है, बिल्कुल स्टॉप लॉस लगा के ही इसके अंदर ट्रेड कीजिए। जब तक ट्रेंड चेंज नहीं होता है तब तक आप इसके अंदर कोई भी फ्रेश बाय आउट या एवरेज करने की ट्राई मत कीजिए। इसे सेटल होने दीजिए एक लेवल के ऊपर, उसके बाद ही इसके अंदर क्या करना है हम लेवल आपको सजेस्ट करेंगे। बट अभी स्टॉक जो है एक डाउन ट्रेंड के अंदर है और किसी भी टाइप का एवरेज मत कीजिए। अगर आप इसके अंदर ट्रेडिंग कर रहे हैं तो बिल्कुल स्टिक स्टॉप लॉस के साथ ही ट्रेडिंग कीजिए। और अगर आप इसके अंदर स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो बिल्कुल एक ब्रेकआउट का जो पॉइंट बनता है वो बनता है इस टाइप से, उसके ऊपर ही अगर ये ब्रेकआउट दे क्लोजिंग बेस के ऊपर तभी आप इसके अंदर जो है ब्रेकआउट जो मोमेंटम प्ले है वो प्ले कर सकते हैं। बट स्टिक स्टॉप लॉस के साथ कीजिए। फंडामेंटल अच्छे हैं कंपनी के, बट अभी सभी जैसे शेयर गिर रहे हैं तो ये शेयर भी गिरता हुआ नजर आ रहा है। बट आपको लोअर लेवल के ऊपर सेटल होने के बाद इसके अंदर कुछ बाय करना है, उससे पहले कुछ भी बाय नहीं करना है। चार्ट स्ट्रक्चर काफ़ी वीक हो चुका है इसका इस टाइम पर। एक हज़ार अस्सी और एक हज़ार दस के ऊपर नज़र बना के रखिए। ऊपर के लेवल ये तभी दिखा सकता है जब स्टॉक इस लाइन के ऊपर द्वारा चलना स्टार्ट होगा, यानी ऑलमोस्ट 1100 बात करें 1140 के ऊपर जब स्टॉक निकलना स्टार्ट होगा तो सेंटीमेंट जो है थोड़े से पॉजिटिव हो सकते हैं इसके। 1140 के ऊपर सेंटीमेंट पॉजिटिव हो सकते हैं, बट मूवमेंट उतना ज़्यादा बड़ा नहीं आएगा। थैंक यू, धन्यवाद।